हेलो दोस्तों, आज हम पोहे से पोहा ना बनाकर पोहे से बनाएंगे एकदम चटपटा हेल्दी और स्वादिष्ट नाश्ता, जिसे आप भाग दौड़ की ज़िंदगी में डेली बनाकर कभी भी किसी टाइम खा सकते हैं या फिर छोटी मोटी भूख में शाम को स्नैक्स के रूप में भी बना सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है पोहा। पोहा मोटा पतला जैसा भी हो आपके पास वो चलेगा। तो चलिए ले लेते हैं। एक कप पोहा ले लिया है हमने यहाँ पर। मैंने यहाँ पर फ़िलहाल पतले वाला पोहा लिया है और पोहा ऊपर से साफ दिखता है पर पोहा साफ नहीं होता, काफ़ी लंबे प्रोसेस के बाद ये बना होता है। तो हमें सबसे पहले इसको धोना है और अगर कभी सूखे पोहे से कुछ बनाना पड़ जाए तो कभी भी पोहे को डायरेक्ट इस्तेमाल ना कर कर उसे साफ किचन टॉवल से पोंछ कर ही इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया था, तो मैं डायरेक्ट ही इसे टंकी के नीचे तीन या चार बार धोकर अच्छे से वॉश कर लूँगी। और ये आप देख सकते हैं पोहा हमारा अच्छे से गिलगिला यानी भीग भी गया और साफ भी हो गया है। तो इसको हमने थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे छोड़ दिया था। जो ये पानी है वो इसने सोक कर लिया है और काफ़ी ये फुला फुला हो गया है और इसकी मात्रा भी बढ़ गई है और अच्छे से ये गिलगिला भी हो गया है। तो अब हम यहाँ पर लेंगे ग्राइंडर जार। ग्राइंडर जार में इस पोहे को हम कर देंगे ट्रांसफ़र, क्योंकि हमें पोहे को पीसना ही था तो इसीलिए मैंने कहा था कि मोटा पतला जैसा भी पोहा हो आपके पास वो यहाँ पर चलेगा। तो तीन चार लहसुन की कलियाँ डालिए छिलकर, साथ में डाला है दो टुकड़े अदरक के। लहसुन आप नहीं खाते तो आप इस लहसुन को स्किप कर सकते हैं। दो तीन हरी मिर्ची डाली है बारीक तोड़कर, जिससे उसको पीसने में दिक्कत ना हो। और अभी हमने पानी ऐड नहीं किया था तो आप देख ही सकते हैं अभी ये अच्छे से पीसा नहीं है, तो अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी ऐड करना है, एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना। और ये देखिए इसका एक महीन पेस्ट बनकर रेडी हो गया बिना लम्स के। तो हमें इस पेस्ट को अभी इस तरीके से ही रखना है, इसमें पानी वगैरह अभी हमें कुछ नहीं मिलाना। मैं आपको यहाँ पर चम्मच चलाकर दिखा देती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी को, और आप देख सकते हैं ये अभी काफ़ी गाढ़ा है। तो इसको भी हम रखते हैं एक साइड में और कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो गैस पे चढ़ा देंगे हम एक पैन। पैन में डालेंगे सबसे पहले बिल्कुल थोड़ा सा तेल, क्योंकि ये नाश्ता हम हेल्दी तरीके से बना रहे हैं तो तेल का इस्तेमाल हम कम ही करेंगे। और इसमें डाल दी है एक प्याज छोटी वाली महीन चॉप करके। साथ में डाल देंगे हम यहाँ पर थोड़ी सी पत्ता गोभी। पत्ता गोभी की यानी सब्जियों की मात्रा आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं, जितना भी आप यहाँ पर लेना चाहते हैं। और इस स्टेज पर ही डाल देंगे हम यहाँ पर आधी शिमला मिर्ची बारीक कट कर कर। मैंने फ़िलहाल ये दो तीन सब्जियाँ ही ली हैं, अगर आप इसमें और ज़्यादा सब्जियाँ डालना चाहते हैं जैसे कि बीन्स, गाजर, तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। इन सब्जियों को सिर्फ हमें कच्चापन निकालने तक ही हल्का सा रोस्ट करना। और आप देख सकते हैं इन्होंने कलर चेंज कर लिया, तो गैस की फ्लेम कर देंगे हम बंद यहाँ पर। और थोड़ी देर के लिए इन सब्जी को हम यहाँ पर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। इतने हम देख लेते हैं अपने पोहे के मिक्सचर को। और ये देखिए पोहे का मिक्सचर पहले से भी और ज़्यादा रखे रखे गाढ़ा हो गया है। तो अब यहाँ इस मिक्सचर को कलरफुल बनाने के लिए हम डालेंगे एक पिंच हल्दी का। हल्दी की मात्रा हमें यहाँ पर हाथ रोक कर ही डालनी है, सिर्फ इसका कलर चेंज करने के लिए हमें हल्दी की मात्रा डालनी है।
साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और साथ में ही डालेंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स या कुटी हुई मिर्च, जो भी आपके पास हो। अगर कुछ भी ना हो तो आप यहाँ हरी मिर्च या पिसा हुआ लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और साथ में डाल दिया है धनिया पत्ती बारीक कट कर और थोड़ा सा जाएगा इसमें पिसा हुआ धनिया पाउडर और साथ में जाएगा थोड़ा सा चाट मसाला। दोनों ही चीज़ें मैंने यहाँ पर एक एक चौथाई चम्मच ली है। अब इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। अभी हमने इस बैटर में बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है, तो आप देख सकते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल इस तरीके की है। मैं ऊपर से नीचे गिर रही हूँ तो थोड़ा ये रुक रुक कर नीचे गिर रहा है। अब बस इसी स्टेज पर हम जो हमारी सब्जियाँ हैं ये भी थोड़ी ठंडी हो गई है, तो इनको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। सब्जियाँ डालते वक्त हमें विशेष ध्यान रखना है कि जो सब्जियाँ हैं वो हमारी थोड़ी ठंडी हो गई हो, ज़्यादा नहीं पर थोड़ी ठंडी तो हमें इसमें चाहिए। एकदम से गरम-गरम सब्जियाँ आप इसमें ना डालें, नहीं तो जो हमारे पोहे का मिक्सचर है ये कुक होना शुरू हो जाएगा, जिससे होगा क्या, नाश्ता हमारा अच्छे से नहीं बनेगा। तो बस अब हम लास्ट में डालेंगे यहाँ पर थोड़ा सा पानी। इसी वजह से मैंने बोला था पानी आपको स्टार्टिंग में नहीं डालना है, हमें इसका जो कंसिस्टेंसी है वो देखकर ही पानी इसमें डालना है। और आप देख सकते हैं हमें इसी तरीके का ये घोल बनाकर रेडी करना है। तो ये रेडी हो गया है, तो गैस पे चढ़ा लेते हैं एक पैन। आपके पास पैन ना हो तो आप यहाँ पर नॉन स्टिक तवा या फिर सादा तवा भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों पे ये नाश्ता बहुत अच्छे से बन जाएगा। उसके बाद इसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा नीचे एक दो बूंद तेल, उसको स्प्रेड कर दिया है। साथ में नीचे लेंगे थोड़ा सा काली सरसों और वाइट तिल। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें। बस इससे होता है क्या है, एक हमारे नाश्ते की जो रंगत है वो अच्छी हो जाएगी और दिखने में भी अच्छा लगेगा और थोड़ा सा टेस्ट तो बढ़ेगा ही। बस इस तरीके से एक चमचा बैटर भरकर हमने डाल दिया। इसको हमें अलाना फलाना बिल्कुल नहीं, अपने आप शेप ले लेता है। और इस तरीके से एक ढक्कन से ढककर हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से आधा मिनट के लिए पकने देंगे। जब आधा मिनट हो जाए तो ढक्कन हटाकर इसको एक बार आप चेक कर लीजिए और आप देख ही सकते हैं इसने नीचे की जो परत है वो छोड़ दी है, पर अभी थोड़ा ऊपर से गीला है। तो जब ये ऊपर से थोड़ा सूखा सूखा हो जाए तो उसके बाद आप इस तरीके से एक ढक्कन या प्लेट लगाकर इसको इसमें निकाल कर दूसरी साइड से भी डालकर सेक लीजिए, बिल्कुल इस तरीके से। ये मैंने आपको एक आसान प्रोसेस बताया है, अगर आपको स्पैचुला से पलटने की प्रैक्टिस ना हो, बस दूसरी साइड से भी आप इसको इस तरीके से सेक लीजिए। जैसे ऊपर से कलर आ गया है, नीचे से भी आ जाए, बस इतना ही हमें इसे सेकना है। और एक बार इस तरीके से हम इसे घुमा के देख सकते हैं कि ये आराम से हिल रहा है, यानी कि घूम रहा है। तो मतलब नीचे से भी नाश्ता हमारा अच्छे से सिक गया है, तो इसको हमने प्लेट में निकाल लिया है। बिल्कुल सेम पहले वाले प्रोसेस की तरह दोबारा हमने एक या दो बूंद तेल डाला है, उसमें काली सरसों और सफ़ेद तिल डाले हैं और इस तरीके से चमचे से बैटर भरकर हमने डाल दिया है। बस बिल्कुल इसी तरीके से ही जैसे हमने पहले वाला नाश्ता बना के तैयार किया है, इसी तरीके से ही हम इसको ढककर एक साइड से पकने देंगे, फिर निकाल कर दूसरी साइड से पकने देंगे। ये नाश्ता ऊपर से जितना क्रिस्प और अंदर से उतना ही सॉफ्ट होता है, तो घर में बच्चे बड़े सभी इस नाश्ते को बहुत आसानी से खा सकते हैं। तो चलिए नाश्ते को हम यहाँ पर सर्व कर लेते हैं।
तो आप देख ही सकते हैं पोहे से पोहा ना बनाकर पोहे से आप इस तरीके से नाश्ता भी बना सकते हैं। अगर आपके पास एक कप पोहा भी है तो ये नाश्ता बहुत आराम से दो या तीन जनों के लिए बन जाएगा। तो अगर आज की कम तेल की और हेल्दी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो और ऐसी नई नई रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर से करना। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।